नमस्कार दोस्तों, इंडिया बाइनोकुलर शॉप में आपका स्वागत है। बड़े अपर्चर में हमें टेलीस्कोप चाहिए जो वैल्यू फॉर मनी हो और शार्प पिक्चर्स दें और पोर्टेबल भी हो। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो हर एक एस्ट्रोनॉमर के या बडिंग एस्ट्रोनॉमर के जो स्टार्ट करना चाह रहा है दिमाग में होता है। बजट में होना, बड़ा अपर्चर होना और पोर्टेबिलिटी, ये तीनों चीज़ें मिलनी बड़ी मुश्किल हैं। जो डिज़ाइंस हैं रिफ्रैक्टर, मक्सुटॉप या रिफ्लेक्टर, उसमें रिफ्लेक्टर डिज़ाइन एक ऐसा है जो आपको पोर्टेबल भी हो सकता है, बड़ा भी हो सकता है। हाँ, ये ज़रूर है पोर्टेबिलिटी के लिए स्टैंड थोड़ा छोटा हो सकता है। तो आज जिसका हम वीडियो बनाने वाले हैं उसका Unboxing करेंगे और उस टेलीस्कोप के Features के बारे में बताएंगे। वो ब्रेसर का six inch table top Dobsonian है। इस मॉडल के मुकाबले ओराइन टेलीस्कोप का भी आता है स्टार ब्लास्ट सिक्स के नाम से, लेकिन जो ब्रेसर का है वो इजीली अवेलेबल है, आपको यहाँ मिल जाएगा इंडिया में। वो सिक्स इंच का अपर्चर है, पैराबॉलिक मिरर है और सेवन फिफ्टी फोकल लेंथ है। तो फोकल लेंथ अच्छी है, रीज़नेबल है, ताकि प्लैनेट्स पे आपको रीज़नेबल पावर मिल जाए। और डीप स्काई के लिए है क्योंकि सिक्स इंच का आपको अच्छा अपर्चर मिल रहा है, वो भी पैराबोलाइज्ड मिरर में। इस तरह से बॉक्स में आता है, अगर आप नज़र डालें। ये रिफ्रैक्टर पड़ा है जो सेलेस्ट्रॉन का स्टार सेंस हंड्रेड एंड टू आता है, जो करीब forty four forty five thousand का आता है। उसकी टक्कर में नेशनल ज्योग्राफिक का है एक सौ दो एम एम, और इसकी प्राइस काफ़ी कम है। तो इसमें भी ऐप है जो काम करती है और बिल्कुल स्टार सेंस जैसा है, नेशनल ज्योग्राफिक की अपनी ऐप है, तो उससे आप लोकेट करके टेलीस्कोप उसी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं। पास में डिटेल वीडियो बना था, हम link नीचे शेयर कर देंगे। तो बात हो रही है ब्रेसर की, जो इस तरह से एक ही सिंगल बॉक्स में आता है और ये बॉक्स से ही असेंबल्ड निकलता है। इसमें क्या-क्या आता है वो देखते हैं Unboxing में।
तो इस तरीके से आप देख रहे हैं सुंदर सी वाइट कलर की ट्यूब है जो असेंबल हो जाती है। असेंबलिंग के नाम पे अगर बात करें तो आपने कुछ नहीं करना, यहाँ पे अगर आप लाएँ टेलीस्कोप तो ये जो इसकी प्लेट है ये सीधा यहाँ पे जाती है सैडल में और यहाँ से ऊपर से आप टाइट कर देते हैं। आप इसकी हाइट देख रहे हैं करीब ढाई फुट के आसपास है, तो आपको एक टेबल चाहिए होगी। आ, टेबल कहीं भी मिल जाती है, प्लास्टिक टेबल और एक प्लास्टिक कुर्सी बैठ के आप घंटों ऑब्जर्व कर सकते हैं। साथ में क्या क्या आता है उस पर नज़र डाल लेते हैं। सबसे पहली बात, इसमें एक रेड डॉट फाइंडर है इस तरह से, तो आई पीस को रेड डॉट फाइंडर से आपको अलाइन करना पड़ेगा क्योंकि आई पीस जो है वहाँ से ढूँढने में कई बार थोड़ा सा टाइम लगता है स्काई में, तो रेड डॉट फाइंडर से इमीडिएटली आप ढूंढ सकते हैं अगर ये दोनों अलाइंड है। सेकेंडली, आपने कोई भी ऑब्जेक्ट देखना है तो यहाँ से फोकस करना है इस तरीके से, यहाँ से फोकसर जो मैं देख पा रहा हूँ दो इंच का है, आगे 1.25 इंच का अडेप्टर है। और ये जो आप सिंबल देख रहे हैं यहाँ पे सन का, उसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि आपने नेकेड आई से सन को नहीं देखना। साथ में आता क्या क्या है, 25 एम एम का कैलनर आई पीस आता है और एक साथ में नौ एम एम का कैलनर आई पीस आता है इस तरीके से। फील्ड ऑफ व्यू आप देख रहे हैं, इसका फील्ड ऑफ व्यू ज़्यादा है, 90% आपका यही यूज़ होगा। कोई भी चीज़ ढूंढनी है आप ये यूज़ करेंगे, फोकस करेंगे यहाँ से, ये जो फोकसिंग नॉब्स हैं, और उसके बाद आप चेंज कर लेंगे प्लैनेट्स पे नाइन एम एम। तो नाइन एम एम जो है seven fifty divided by nine वो आपको एटी थ्री एक्स पावर देगा, और जो पच्चीस एम एम है थर्टी एक्स पावर देगा, लेकिन वाइडर फील्ड ऑफ व्यू देगा, जो स्टार क्लस्टर्स के लिए, नेबुलास के लिए, गैलेक्सी के लिए और इवन प्लैनेट्स को ढूँढने में बड़ी आसानी होगी। लेकिन प्लैनेट्स को लोग मैग्नीफिकेशन से देखते हैं क्योंकि उसकी डिटेल दिखाई देती है, तो आपको फिर nine M M I piece आप यूज़ कर सकते हैं। आप इसमें दो इंच का आई पीस भी यूज़ कर सकते हैं, वो अलग से आप ले सकते हैं। और, और साथ में क्या आता है, एक moon filter आता है इस तरीके से, जो आई पीस के नीचे लग जाता है ताकि मून का जो ग्लो है उसका वो ग्लो कम हो जाए। फुल मून इतना बढ़िया नहीं रहता, हाफ मून ही आपको क्रेटर दिखाएगा। और इसके साथ साथ और भी एक दो चीज़ें आती हैं, जैसे ये sun filter. अभी आपने देखा कि बहुत इजी है, इसके ऊपर सिर्फ लगाना है, हल्का सा पुश करना है और वो अंदर चला जाएगा। साथ में प्लेनस्फीयर है और मैनुअल है इस तरीके से। एक इनबिल्ट कॉम्पास है, यहाँ पे अगर आप देखें डायरेक्शन के लिए इनबिल्ट कॉम्पास है। और India Telescope Shop हमारी तरफ से ये ऑफर है, एक साथ में थ्री एक्स बार्लो हम दे रहे हैं, जो आपको ढाई सौ एक्स पावर दे देगा प्लैनेट्स पे, क्योंकि प्लैनेट्स पे ही पावर चाहिए आपको। तो एक ये इसके साथ एज ए पैकेज हम आपको दे रहे हैं। इसकी प्राइस थर्टी एट थाउजेंड की है। आप इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं वन पॉइंट फाइव एक्स का डायरेक्टिंग आई पीस, तो आप टेरेस्ट्रियल वॉच भी कर सकते हैं क्योंकि बहुत सिंपल टू यूज़ है। वेट भी इसका कोई ज़्यादा नहीं है, मेरे ख्याल अगर मैं इसको उठा के फील करूँ तो इसका वेट करीब नौ किलो का है। और इजी टू सेटअप है इजी टू यूज़ है, बड़ा अपर्चर है पैराबोलाइज है, काफ़ी शार्प इमेज देता है। 3x barlow साथ में है, sun filter साथ में है, moon filter साथ में है, मोबाइल फ़ोन अडेप्टर आप अलग से ले सकते हैं। तो प्लैनेट्स आप अपने शहर से ऑब्ज़र्व कीजिए और अगर आपको डीप स्काई थोड़े डिटेल में देखने हैं, क्योंकि वो डिम होते हैं और सिटीज़ में लाइट पोल्यूशन की वजह से वॉश आउट हो जाते हैं, तो आपको डार्कर एरियाज़ में ट्रैवल करना पड़ेगा। उसके लिए ये पोर्टेबिलिटी के हिसाब से है। इसमें टेबल और कुर्सी लगा के आप आराम से ऑब्जर्व कर सकते हैं घंटों, और मोबाइल से फ़ोटो भी ले सकते हैं और उसको प्रोसेस कर सकते हैं Images को। तो ये सिक्स इंच का अपर्चर है, इसी में आपको बड़े प्लानिटरी एट इंच के और टेन इंच के भी मिल जाएंगे, जो बड़े हैं, तेरह सौ फोकल लेंथ की साइज़ में है, यहाँ तक आते हैं लगभग, तो वो भी आपको मिल जाएंगे, हमारी साइट पे लगे हुए हैं। ऑल ओवर इंडिया हम शिप करते हैं। कोई क्वेरी हो तो नीचे आप यूट्यूब में कमेंट्स लिख सकते हैं, और और किन चीज़ों के आप वीडियोस देखना चाहेंगे आप हमें बताइए। कोई क्वेरी हो या आपको डिलीवरी चाहिए हो, पूछना हो, वो हम आपको बता देंगे। ऑल ओवर इंडिया जैसे मैंने बताया, Delhivery, DTDC, express fees, काफ़ी सारे कोरियर हैं हमारे पास। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसके अलावा बाइनोकुलर्स, दूसरे मॉडल टेलीस्कोप्स के और स्पॉटिंग स्कोप और उनकी एसेसरीज़ भी हमारे पास हैं। Indiatelescopeshop.com पे आप जुड़े रहिए वेबसाइट पे और वहाँ आप ब्राउज़ कर सकते हैं।